हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका CUET Hindi Medium पर। मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। कैसे हैं आप लोग? I hope कि आपके त्यौहार अच्छे चल रहे हैं। त्योहारों की भी बहुत बहुत शुभकामनाएं। धनतेरस, दीपावली सभी आपके भैया दूज आपका जो आपके जीवन है उसमें बहुत सारी रोशनी लेकर आए। इसके साथ ही जो ये 10 सवाल बेमिसाल है ये रुकने नहीं चाहिए, इसलिए मैं आपके लिए ये फिर से वीडियोस लेकर आया हूं। और आज हम चैप्टर तीन के कुछ एमसीक्यूज और लघु उत्तरीय दीर्घ उत्तरीय सवालों को देखेंगे। तो सबसे पहला सवाल एमसीक्यू से अगर हम शुरू करें तो आपको दिखाई पड़ेगा कि पहला सवाल है कि शिमला समझौता कब हुआ। ठीक है, ये जाहिर सी बात है जो समकालीन दक्षिण एशिया वाला चैप्टर है वहां से रिलेटेड ये सवाल है। और समकालीन दक्षिण एशिया में जो सबसे इंपॉर्टेंट चर्चा रहती है वो भारत पाकिस्तान संबंधों की रहती है। और हम सबको पता है कि 1971 में भारत और पाकिस्तान का युद्ध हुआ था और उसके बाद 1972 में प्यारे बच्चों 1972 में क्या हुआ था, ये शिमला समझौता हुआ था। एक सवाल इसमें और पूछता है कि भाई शिमला समझौता के समय दो नेता कौन से थे, तो एक जुल्फिकार अली भुट्टो, ध्यान रखिएगा, एक नेता थे जुल्फिकार अली भुट्टो, जिनके जिनके बीच में हुआ जुल्फिकार अली भुट्टो, ठीक है, जुल्फिकार अली भुट्टो, और दूसरे बच्चों इंदिरा गांधी। जुल्फिकार अली भुट्टो और इंदिरा गांधी के बीच में क्या हुआ था, यह शिमला समझौता हुआ था। तो ये अपने आप में इंपॉर्टेंट है, इस पर भी आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं बच्चों, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, निम्न में से कौन सा देश दक्षिण एशिया में शामिल है? निम्न में से कौन सा देश दक्षिण एशिया में यानी साउथ एशिया में शामिल है? ऑप्शन है भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका या उपयुक्त सभी। ठीक है, कौन सा देश दक्षिण एशिया में शामिल है? तो दक्षिण एशिया में जो शामिल देश है वो कौन कौन से हैं? एक तो देश शामिल है बच्चों, देखिए इसमें भारत, ठीक, दूसरा पाकिस्तान, ठीक है, अफगानिस्तान। हालांकि अफगानिस्तान को कई बार पूर्वी या मध्य एशिया में, पूर्वी नहीं मध्य एशिया में भी शामिल किया जाता है, लेकिन दक्षिण के कारण इसको शामिल कर लिया जाता है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव, नेपाल, भूटान, ये सारे देश दक्षिण एशिया में शामिल हैं। तो इन ऑप्शंस में अगर आप देखें तो ये ये सारे के सारे श्रीलंका, ये सारे के सारे क्या हैं, दक्षिण एशियाई देश में शामिल हैं। और जो दक्षिण है उसमें कौन कौन से हैं, आठ हैं। क्योंकि दक्षिण में अफगानिस्तान शामिल है इसलिए इसको कभी कभी हम क्या करते हैं, साउथ एशिया में शामिल कर लेते हैं। इसके अलावा जो नाम यहां नहीं लिखे हैं जैसे नेपाल, भूटान, श्रीलंका, मालदीव, ये सारे देश भी, बांग्लादेश, ये देश भी दक्षिण एशिया में शामिल है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, कई बार इन पर रिलेटेड सवाल भी पूछे जा सकते हैं आपसे। अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा देश दक्षेस का सदस्य नहीं है? तो दक्षेस में आठ यानी सार्क जो है बच्चों, जिसकी स्थापना उन्नीस में हुई, जिसका मुख्यालय काठमांडू में है और जिसकी पहली बैठक ढाका में हुई थी, इसमें आठ सदस्य हैं, जिसमें इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, मालदीव, नेपाल और भूटान, है ना। तो कुल मिलाकर ये एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ देश इसमें शामिल हैं, लेकिन म्यांमार इसमें शामिल नहीं है, ये इसमें शामिल नहीं है क्योंकि म्यांमार किसमें शामिल है? आसियान, दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों में शामिल है, इसलिए म्यांमार इसमें अलग हो जाएगा। चलिए अगला सवाल अगर हम देखें बच्चों, अगला सवाल अगर इसमें हम देखें, अगला सवाल है inter services intelligence. Inter services intelligence बेटा, इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस किस देश की खुफिया एजेंसी है? तो ये पाकिस्तान, जिसको आईएसआई कहा जाता है। भारत की जो खुफिया एजेंसी है उसको हम रॉ कहते हैं। भारत में एक आईबी भी है, इंटेलिजेंस ब्यूरो, लेकिन पाकिस्तान में जो आईएसआई है वो वहां की खुफिया एजेंसी के रूप में <coughs> सॉरी बच्चों देखी जाती है। चर्चा यहां पर इसलिए हो रही है क्योंकि अक्सर ये भारत के लिए कुछ ना कुछ गड़बड़ी करता रहता है और भारत पाकिस्तान संबंधों में खटास आती है। अगला सवाल, अब थोड़े से अति लघु या कि वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस देखते हैं। पहला सवाल है, नेपाल में राजतंत्र को कब समाप्त किया गया? नेपाल में राजतंत्र को कब समाप्त किया गया या गणतंत्र कब बना नेपाल? तो नेपाल में पिछले 240 वर्षों से चले आ रहे राजतंत्र को 28 मई 2008 को समाप्त किया गया और नेपाल में गणतंत्र की स्थापना हुई। ध्यान रखिए 2006 में बच्चों वहां बहुत बड़ा आंदोलन हुआ था और सेवन पार्टी अलायंस हुआ था। Seven party alliance, seven party alliance वहां पर हुआ था, ध्यान रखिएगा। और लोकतंत्र के आंदोलन के बाद फिर फाइनली जो आखिरी वहां संविधान ठीक से लागू हुआ है वो 2015 में हुआ है, लेकिन 2008 में ये लोकतंत्र हो गया था। अगला सवाल, अगला सवाल है, अमेरिका ने किस वर्ष अफगानिस्तान पर हमला किया? तो अमेरिका ने अफगानिस्तान पर 2001 में हमला किया जब उसने चलाया operation, operation enduring freedom, operation enduring freedom. जब 9/11 का हमला हुआ बच्चों अमेरिका पर और वहां की पेंटागन हाउस और वर्ल्ड ट्रेड सेंटर और कांग्रेस पर हमला हुआ, उसके बाद तालिबान और अलकायदा दोनों को समाप्त करने के उद्देश्य से अफगानिस्तान पर इन्होंने क्या किया, हमला किया था। ठीक है, आ रही बात समझ में? चलो आगे चलते हैं। <clears throat> अगला सवाल है, श्रीलंका में संघर्षरत, ठीक है, जातीय समूह के नाम बताइए। तो श्रीलंका में जो संघर्षरत जाति समूह है वो एक तमिल है, जो वहां के अल्पसंख्यक हैं बच्चों, भारतीय तमिल खास करके, और सिंहलीज जो वहां पे बहुसंख्यक हैं। इन्हीं दोनों के बीच में जातीय संघर्ष श्रीलंका में देखने को मिलता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है, इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला देखते हैं, दक्षेस कब कायम हुआ? दक्षेश जिसको हम लोग कहते हैं सार्क, तो 1-2 अगस्त 1983 को सात देशों ने विदेश मंत्रियों का सम्मेलन दक्षेस की स्थापना के लिए हुआ और 1985 में बांग्लादेश के ढाका में इसकी औपचारिक रूप से स्थापना हुई। तो 1985 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका मुख्यालय कहां है बच्चे? इसका मुख्यालय है काठमांडू में। आगे बात समझ में? हाँ सर, ठीक है, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं।
लघु उत्तरी थोड़ा देखते हैं। श्रीलंका में जातीय संघर्ष के दो कारण बताइए। श्रीलंका में जातीय समस्या का समाधान। श्रीलंका में सिंहली और तमिलों के बीच लंबे संघर्ष का अंत मई 2009 में लिट्टे सर्वोच्च नेता प्रभाकरण के मारे जाने के साथ हुआ। श्रीलंका की सरकार ने धीरे धीरे लिट्टे के प्रभाव वाले अधिकार को अधिक, पर अधिकार कर लिया और युद्ध समाप्त हुआ। तो यहाँ जातीय समस्या का समाधान वाला, जैसे उसमें दो सवाल होते हैं, एक जातीय संघर्ष के कारण बताइए और एक जातीय संघर्ष का समाधान। तो ये समाधान वाले का आंसर यहाँ पर लिखा हुआ है, दो सवाल थे एक्चुअली, ठीक है। कारण क्या था? कारण मुख्य रूप से बहुसंख्यकवाद, बहुसंख्यकवाद यानी सिंहलीज को लगता था कि वो सारे अधिकार उसको मिलने चाहिए, और तमिल, तमिल जनसंख्या के साथ भेदभाव, जनसंख्या के साथ भेदभाव, ये दो इसके कारण हैं। और समाधान के बारे में लिट्टे को जब मारा गया उसके बाद उस पर कब्जा किया गया, ठीक है। कैसे वहां पर कब्जा किया गया, देखो कारण यहां भी लिख दिया गया है, अलग से भी लिख दिया मैंने। श्रीलंका में बहुसंख्यक सिंहलियों ने धर्म और भाषा के आधार पर एक नए राज्य के निर्माण का प्रयास शुरू किया और इसका तमिलों ने विरोध किया। श्रीलंका सरकार को मिली आ, को मिली के प्रति भेद, तमिल, यहां पे तमिल कर लेना, श्रीलंका सरकार को <clears throat> एक मिनट, श्रीलंका सरकार को तमिलियों के प्रति भेदभाव तथा उपेक्षा की नीति ने भी जातीय संघर्ष को बढ़ाया। तो यही कारण थे जिन कारणों से वहां पर आ, ये संघर्ष चल रहा था। क्वेश्चन है पाकिस्तान के लोकतांत्रिकरण में कौन कौन सी कठिनाइयां हैं। अब ये थोड़ा सा इसको देख लीजिए। पाकिस्तान में सैनिक हस्तक्षेप, कौन कौन सी कठिनाइयां हैं, क्यों वहां लोकतंत्र ठीक से स्थापित नहीं रह पाता है। तो एक तो बच्चों इसमें हो जाएगा क्या, एक हो जाएगा इसमें सैनिक हस्तक्षेप, कट्टरतावाद, आजाद धर्मगुरु और भूस्वामी अभिजनों के सामाजिक प्रभाव। वहां धर्मगुरुओं का भी बहुत प्रभाव रहता है, वो चाहते हैं कि उसी हिसाब से शासन चलाया जाए। ये लोकतंत्र के मार्ग में कठिनाइयां पैदा करती है। पाकिस्तान में विशेषकर सैनिक तानाशाही से लोकतंत्र के मार्ग में सबसे अधिक रुकावट आती है। पाकिस्तान और भारत के कड़वाहट भरे संबंधों की आड़ में पाकिस्तानी सेना ने सदैव पाकिस्तान में अपना दबदबा बनाए रखा और किसी भी निर्वाचित सरकार को ठीक ढंग से काम नहीं करने दिया। तो ये वो कारण है जिसके कारण पाकिस्तान में लोकतंत्र स्थापित नहीं हो पाता है। <clears throat> ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। लघु उत्तरी सवाल कुछ और देख लो। दक्षिण एशिया में कौन कौन से देश सम्मिलित हैं और इस क्षेत्र में शांति और सहयोग को कैसे बढ़ाया जा सकता है? तो दक्षिण एशिया में निम्नलिखित देश शामिल हैं: भारत, श्रीलंका, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, भूटान, मालदीव आदि। दक्षिण जो है ये दक्षिण एशिया में शांति और सहयोग का प्रयास करता है, वही सार्क की यहां पर बात हो रही है।
ठीक है, विश्व की लगभग 20 प्रतिशत जनसंख्या दक्षिण एशियाई देशों में रहती है, लेकिन इस क्षेत्र में क्या होता है, इस क्षेत्र में अगर आप देखेंगे तो निर्धनता, ठीक है, भूख, अशिक्षा, राजनीतिक अस्थिरता, राजनीतिक अस्थिरता मतलब सरकारें गिरती रहती हैं बार बार, ये प्रमुख समस्या है। इस क्षेत्र के देश यदि आपस में सहयोग करें तो इन समस्याओं का निराकरण किया जा सकता है। ये ही वे कारण हैं जिनके चलते दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन दक्षेस की स्थापना की गई। 1985 में दक्षेस अस्तित्व में आया। गठन के समय दक्षेस में सात देश शामिल थे, भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, भूटान और मालदीव। भारत के प्रधानमंत्री ने उद्घाटन भाषण में शिखर सम्मेलन में एक नए सवेरे की शुरुआत बताया और कहा कि क्षेत्रीय सहयोग आत्मनिर्भरता का रास्ता दिखाता है, जिस पर चलकर समस्त देश गरीबी, अशिक्षा, कुपोषण आदि से लड़ सकते हैं। यानी ये दक्षिण एशिया में जो एक सहयोग बनाने की बात है उसकी पहल पूरी यहां पर दिखाई गई है। ठीक है, इस तरह आप इसके आंसर्स को लिख सकते हैं। अब दीर्घ उत्तरीय सवाल में एक देख लीजिए कि भारत और पाकिस्तान के बीच संघर्ष का मुख्य कारण क्या है। अगर समराइज करने को आप बोलो तो मुख्य कारण क्या होंगे भाई? एक कश्मीर का मामला मुख्य कारण है, ठीक है, एक वहां से आतंकवाद जो इन्फिल्ट्रेट होता है उसका मुख्य कारण है, नदी जल को लेकर भी, सिंधु नदी जल को लेकर थोड़ा बर्बाद दिक्कत रहती है, सरक्रीक का इलाका, ये सारे इलाके दिक्कतें हैं। भारत पाकिस्तान <clears throat> भारत पाकिस्तान के बीच समान इतिहास और समान संस्कृति विरासत है, फिर भी पाकिस्तान सरकार का दृष्टिकोण हमारे प्रति शत्रुतापूर्वक रहता है। अच्छा, जब भारत और पाकिस्तान के संबंध की बात आएगी तो ध्यान रखना इन दोनों में परस्पर संदेह की राजनीति है, परस्पर संदेह की राजनीति देखने को मिलती है। ठीक है, और इसमें आगे क्या देख सकते हैं हम, दोनों देशों का इतिहास, दोनों देशों का जो अभी ये मैंने हेडिंग्स लिख दिया है उसको आप आ, आ, वो कर सकते हैं, बड़े में लिख सकते हैं कि दोनों देशों के इतिहास में खास करके आप देखो तो जो दो राष्ट्र सिद्धांत की मांग हुई तभी से दोनों के अंदर विवाद पैदा होना शुरू हो गया, मतलब अंदर आग लग गई थी, बाद में बंटवारे के बाद विवाद हो गया। कश्मीर के स्वामित्व का मुद्दा हम सबको पता है कि 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को महाराजा हरि सिंह ने विलय पत्र पर हस्ताक्षर कर दिया। उसके बाद जबरदस्ती पाकिस्तान घुस आया और वो लड़ने लगा, मतलब पहले लड़ने लगा फिर उन्होंने हस्ताक्षर किए, लेकिन पाकिस्तान इस बात को मानने को तैयार नहीं है। न वो यूएनओ के मुद्दे को मान के पीछे हटा और लगातार कहता है कि कश्मीर पर उसका प्रभाव रहना चाहिए, जबकि भारत कश्मीर, कश्मीर भारत का अभिन्न अंग है। पाकिस्तान की घुसपैठ और विद्रोह लगातार, जैसे कारगिल वार में भी हुआ, और हमेशा पाकिस्तान बॉर्डर के इलाके से क्या करता है, आतंकवादियों को घुसाने की कोशिश करता है और इस घुसपैठ के कारण भारत में अशांति आती है। परमाणु हथियारों की होड़, भारत ने परमाणु परीक्षण किया तो पाकिस्तान में भी किया। सीमा पार आतंकवाद का मुद्दा, पाकिस्तान में सैनिक शासन, जब वहां सैनिक शासन होता है तो लोकतांत्रिक तौर तरीके खत्म होने लगते हैं और जो तरीके से शांतिपूर्ण तरीके से रहने की कोशिश होनी चाहिए वो कोशिश नाकाम होने लगती है। और नदी जल विवाद, खास करके जो सिंधु नदी का जल है इसको लेकर हमेशा विवाद रहता है, इसीलिए 1960 में एक समझौता भी, संधि भी हुआ है। ठीक है, 1960 में एक संधि हुई, सिंधु जल संधि।
लेकिन उसके बावजूद भी भारत पाकिस्तान में इन मुद्दों पर अक्सर तनाव की स्थिति बनी रहती है। मैंने दीर्घ उत्तरी के पॉइंट्स डाले हैं, इन पॉइंट्स को आप इलोबरेट करके दो दो लाइन लिख सकते हैं और एग्जामिनेशन में इस तरह आपको कम से कम अगर छह नंबर का क्वेश्चन आए तो सात आठ ऑप्शंस आप जरूर लिखो। पाकिस्तान के साथ युद्ध और बांग्लादेश का उदय, जो 1971 में पाकिस्तान से युद्ध हुआ और बांग्लादेश एक अलग स्वतंत्र राज्य बनवा दिया गया, यह भी पाकिस्तान को चुभता है। सियाचिन ग्लेशियर पर नियंत्रण, पाकिस्तान उस पर भी आंख गड़ाए बैठता है। दोनों देशों में हथियारों की होड़, कच्छ कारण में सरक्रीक की सीमा रेखा को लेकर विवाद, जो गुजरात में कच्छ कारण है वहां भी जबरदस्ती पाकिस्तान अपना एक तरह से दबदबा बनाने की कोशिश करता है, एक तरह से उसको सोचता है, ऑपरेशन जिब्राल्टर भी लॉन्च किया था उस इलाके की तरफ से और सोचता है कि उस पर भी कुछ अधिकार जमाया जाए। तो ये सारे मुद्दे हैं जिन मुद्दों के कारण भारत और पाकिस्तान में लगातार तनाव बना हुआ है। तो बच्चों ये कुछ क्वेश्चंस थे जो मुझे आप लोगों से डिस्कस करने थे, जिसमें मैंने कुछ एमसीक्यूज, कुछ लघु उत्तरी, कुछ दीर्घ उत्तरी सवाल कराए। आई होप कि ये सवाल आपको पसंद आ रहे होंगे। अगर आप अपने यूपी बोर्ड और सीयूईटी दोनों की तैयारी अच्छे से करना चाहते हैं तो अड्डा 247 का ऐप डाउनलोड करके CUET Hindi Medium में चले जाइए, ठीक है, CUET Hindi Medium में चले जाइए और वहां पर वरदान बैच आप जरूर परचेस कर लीजिए। कोड आप यूज करिए वाई सेवन सिक्स एट, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। अभी 2023 में ये बैच चल रहा है, अभी आगे अगर आप बहुत दिनों बाद देख रहे होंगे तो जो बैच चल रहा होगा वो आप ले सकते हैं। वाई सेवन सिक्स एट से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा और आप अपनी परीक्षा की तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। कोई डाउट हो तो मुझे ईमेल कर दीजिएगा, Avnish dot Tripathi at the rate Adda two four seven dot com. इस पर ईमेल करेंगे तो आपको समझा दूंगा कि कैसे परचेज करना है बैच को या क्या दिक्कतें हैं, ठीक है। चलो तो मिलते हैं अगली वीडियो में। इसको खूब शेयर करिए, लाइक करिए। थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।